So hey guys welcome back to Brain Model channel. आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से विदाउट एनी नंबर आप किस तरह से जीमेल को क्रिएट कर सकते हो। तो जनरली क्या होता है, जब भी हम कोई भी जीमेल क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर नंबर की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप कोई भी जीमेल को विदाउट एनी नंबर क्रिएट कर सकते हो। सो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको कर देना है मेरे चैनल को subscribe. Let's begin this video. तो यहाँ पे सिंपली सब में पहले आपको जीमेल को ओपन करना है। जीमेल को ओपन करने के बाद आपको आपकी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है एंड then उसके बाद आपको ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करना है एंड then उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको गूगल के ऊपर क्लिक करना है एंड then यहाँ पे थोड़ी सी लोडिंग लेंगी। यहाँ पे आपको आपके फ़ोन का पासवर्ड इंटर करना है एंड then उसके बाद यहाँ पे आपको Create account, यहाँ पे आपको इसका सेकेंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है एंड then यहाँ पे आपको आपका first name and last name डालना है, जो कि मैं अभी डाल रहा हूँ। देन अभी यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपकी डे, मंथ, ईयर, जेंडर यहाँ पे आपको सब प्रॉपरली डालना है, आपको रॉन्ग नहीं डालना है। एंड ये सब डालने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ी सी लोडिंग लेंगे एंड देन उसके बाद यहाँ पे आपको आपका जीमेल क्रिएट करना होगा, जो कि अभी मैंने यहाँ पे मेरा जीमेल लिख रहा हूँ। एंड देन उसके बाद आपको यहाँ पे आपका जीमेल क्रिएट करके आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको आपका पासवर्ड डालना होगा जो कि स्ट्रॉन्ग होना चाहिए एंड देन उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। पासवर्ड डालने के बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यस I am इन पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है एंड देन यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके आई एग्री पे क्लिक कर देना है एंड देन अभी आपने जो आपका अकाउंट बनाया है वो हो गया है क्रिएट। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि अकाउंट जो हो चुका है वो क्रिएट। यहाँ पे नहीं, एकदम लास्ट में आप देख सकते हो अकाउंट विदाउट नंबर क्रिएट हो चुका है। तो इस तरह से आप कोई भी अकाउंट को विदाउट एनी नंबर क्रिएट कर सकते हो। So thanks for watching this video.